हेलो जी, नमस्कार, केम छो, राम राम साहब, सत श्री अकाल। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे अपने यूट्यूब चैनल train life में। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल train life को सब्सक्राइब है तो प्लीज़ आपसे यही रिक्वेस्ट करूंगा कि हमारे यूट्यूब चैनल train life को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाली हर इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के बारे में आपको सबसे पहले पता चल सके। तो शुरू करते हैं हमारे आज के इस वीडियो को बिना देर किए। तो बात करते हैं आज की फर्स्ट ट्रेन इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना कीजिएगा, वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो काफ़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन आप सभी के लिए और हम सभी के लिए कि जो भी कोविड से पहले जो भी पैसेंजर ट्रेन थी और कोविड के बाद में उन ट्रेनों को एक्सप्रेस ट्रेन में बदल दिया गया था, यानी उन ट्रेनों का किराया दस रुपये से बढ़ाकर तीस रुपये कर दिया गया था। अब रेलवे के द्वारा ये सामने आया है कि अब उन ट्रेनों का किराया वापस से दस रुपये कर दिया गया है। यानी माना जाए तो अगर हम किसी ट्रेन के अंदर, पैसेंजर ट्रेन के अंदर ट्रेवल करके एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन या तीसरे स्टेशन पर जाते थे तो मिनिमम किराया तीस रुपये लगता था, लेकिन अब मिनिमम किराया दस रुपये लगने वाला है। और ये दस रुपये सिर्फ उन पैसेंजर ट्रेनों में लगेगा जो कि स्पेशल ट्रेनें के रूप में बदल दी गई थी। कोविड के बाद में स्पेशल ट्रेनों के अंदर ये दस रुपये मान्य नहीं किए जाएंगे। यानी वह स्पेशल ट्रेन जिन ट्रेन के नंबर के आगे जीरो लगाकर चलाया जाता है, उन ट्रेनों के अंदर ये दस रुपये किराया मान्य नहीं होने वाला है। उन ट्रेनों का किराया वही रहने वाला है जो कि एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन तक मान्य किया जाता है। तो ये किराया अब किन किन ट्रेनों में लागू किया गया है, तो बात की जाए तो जयपुर से चलने वाली जयपुर मथुरा, जयपुर बठिंडा, जयपुर सीकर, जयपुर चूरू, जयपुर फुलेरा, जयपुर ajmer, जो भी डीएमयू ईएमयू ट्रेन या जो भी पैसेंजर ट्रेन संचालित की जाती है, उन ट्रेनों के अंदर ये किराया मान्य किया गया है। तो ये बहुत अच्छी खबर है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट एक और वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।